हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you are all good. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं application for full fee concession, यानी आपको application लिखनी है जिसमें आप अपनी स्कूल की फ़ीस माफ़ करवाना चाहते हैं। ये application हम इंग्लिश में लेकर आए हैं जो क्लासेस 3rd से लेकर 6th तक के सभी बच्चों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एंड इस वीडियो के एंड में हम आपके लिए वोकेबलरी भी लेकर आए हैं, जो वर्ड इस application में यूज़ हुए हैं, जो इम्पॉर्टेंट है और जो मुश्किल हैं, उनकी हम ट्रांसलेशन यानी हिंदी में लेकर आए हैं आपके लिए, जिससे आपकी जो वोकेबलरी है वो भी अच्छी होगी और आपके आने वाली क्लासेस में ये आपकी बहुत हेल्प करेगी। तो बच्चों, my name is Duggal and you are watching Duggal Education. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं आप सभी के लिए। तो सबसे पहले जब आपको ये application शुरू करनी है तो आपको अपनी जो आंसर बुक है या आपकी जो बुक, जो आपकी नोटबुक है उसकी लेफ्ट हैंड साइड से शुरू करना है। तो सबसे पहले आपको लिखना है टू, फिर आपको लिखना है द principal और फिर आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है। जैसे हमने यहाँ पर लिखना है गवर्नमेंट मॉडल स्कूल, जो कहाँ पर है, जो चंडीगढ़ में है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, जहाँ पर गवर्नमेंट मॉडल स्कूल लिखा है यहाँ पर आपको अपने स्कूल का नाम लिखना है जहाँ पर भी है वो। उसके बाद आपको अपनी लोकेशन लिखनी है, ये वो यानी आप कहाँ पर रहते हैं जहाँ पर ये स्कूल है। उसके बाद अगर आपके principal सर हैं तो आपको लिखना है सर, और अगर मैम है तो आपको लिखना है मैम, दोनों में से एक ही लिखना है। चलिए आगे देखते हैं कि आगे आपको क्या लिखना है। फिर आपको बताना है कि आप अपने स्कूल में कौन सी क्लास में पढ़ते हैं, आपके जो फादर हैं वो क्या करते हैं, उनकी इनकम अगर कम है तो वो बताना है, और वो स्कूल की फ़ीस क्यों नहीं दे सकते हैं, और आपकी फैमिली कंडीशन क्या है ये आपको बताना है, और जिससे आपकी जो स्कूल फ़ीस है वो माफ़ की जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। Respectfully I beg to say that I am a student of class 4th of your school, यानी पूरे सम्मान के साथ मैं आपसे यह कहना चाहता हूँ कि मैं आपके स्कूल में 4th क्लास का स्टूडेंट हूँ। तो जहाँ पर बच्चों हमने 4th लिखा है यहाँ पर आप अपनी क्लास मेंशन कर सकते हैं। अगर कोई बच्चा 3rd स्टैंडर्ड में है तो वो यहाँ पर 3rd लिख सकते हैं। उसके बाद my father is a poor man, मेरे जो पिताजी हैं वो एक गरीब आदमी हैं। His monthly income is very small, उनकी जो महीने की आमदनी है वो बहुत कम है। He can not pay my school fees, इस वजह से वो मेरी स्कूल की फ़ीस नहीं दे सकते। आई हैव टू सिस्टर, और इसके साथ मेरी दो छोटी बहनें हैं। I am a good student, मैं एक अच्छा स्टूडेंट हूँ। Kindly grant me full fee concession, तो कृपया करके आप मेरी स्कूल की फ़ीस माफ़ करें। उसके बाद आपको ये application ख़त्म करनी है, तो एंड में आपको क्या लिखना है, I shall be very thankful to you for this act of kindness, आपकी इस दयालुता के कारण मैं आपका हमेशा आभारी रहूँगा। उसके बाद आपको ये ख़त्म करनी है, तो लेफ्ट हैंड साइड पे लिखना है थैंक यू, आपका धन्यवाद, योर्स ऑबिडेंटली, आपका आज्ञाकारी। फिर आपको अपना नाम लिखना है, जैसे हमने यहाँ पर पुनीत लिखा है तो आप अपना नाम लिख सकते हैं, अपनी क्लास लिख सकते हैं और अपना रोल नंबर लिख सकते हैं। और उसके बाद जब आप ये स्कूल में सबमिट कराएंगे तो वो डेट आएगी जिस दिन आप ये स्कूल में देंगे।
चलिए अब वोकेबलरी देखते हैं जो आपके लिए हमने ली है। तो सबसे पहले आपका जो वर्ड है वोकैब में वो है आपका रिस्पेक्टफुली, जिसका मतलब है सम्मानपूर्वक या आदर से। उसके बाद है इनकम। इनकम का मतलब होता है बच्चों आमदन या आमदनी। फिर है पे, देना। फिर है पुअर, गरीब। फिर है fee concession यानी फीस माफ़ी। उसके बाद है स्मॉल यानी छोटा या छोटी। उसके बाद है काइंडली, कृपया। और उसके बाद है थैंकफुल, आभारी। और फिर है काइंड यानी दया। ये वर्ड आपको आने बहुत ज़रूरी हैं। एक बार रिकैप कर लेते हैं हम इसे। सबसे पहले रिस्पेक्टफुली यानी आदर से, इनकम आमदनी या तनख्वाह, उसके बाद पे देना, पुअर गरीब, fee concession फीस माफ़ी, उसके बाद स्मॉल यानी छोटा, उसके बाद काइंडली कृपया, थैंकफुल आभारी और काइंडनेस दया। तो ये आपको याद रखने हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है जो आपको फ्यूचर में आपके काम आएंगे। तो बच्चों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए। और अगर आप ऐसे ही और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल Duggal Education को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेलेक्ट कीजिए ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। Thank you so much for watching this video. Thank you so much friends.